आप सबका स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 29 जनवरी की शुरू वरदान की। एक ऐसी शक्ति जिसके द्वारा आपके अंदर जो उमंग उत्साह है वो कभी ख़त्म ही नहीं होगा। लेकिन उमंग उत्साह ख़त्म होने का कारण क्या है? अगर आपके अंदर ये शक्ति आपको पता चल जाए और ये शक्ति लाने के तरीके पता चल जाए। जैसे कहते हैं ना कि आपको कुछ बनाना था घर में, लेकिन आपको पता ही नहीं कि वो चीज़ लानी कहाँ से थी, वो कौन से बाज़ार में मिलती है, तो फिर आपका सारा काम रुक जाता है वहाँ पर। उसी तरीके से हमारे जीवन में भी उमंग उत्साह रुक जाता है जब हमें पता नहीं होता कि वो कौन सा एक स्पेशल इंग्रेडिएंट है, वो कौन सा एक मसाला है जो कि इस चीज़ में डालना चाहिए था, हमारे मन के अंदर वो मसाला होना चाहिए था, वो गुण होने चाहिए थे, या वो कौन सी एक ऐसा ज्ञान होना चाहिए था जिससे कि हम उस चीज़ को, उस कार्य को पूरा कर पाते हैं या वो पकवान को पका पाते हैं। तो वो चीज़ के बारे में आज चर्चा की जाएगी यहाँ पर। परमात्मा पिता कहते हैं, सहन शक्ति का कवच पहन, सहन शक्ति का कवच पहन, संपूर्ण स्टेज को वरने वाले विघ्न जीत भवा। अब वरने वाला मतलब शादी करना हो गया। तो परमात्मा यह कहना चाह रहे हैं कि हमारी एक स्टेज है जिसमें कि हम सदा संतुष्ट, सदा खुश, सदा आनंद में रह सकते हैं या थे। वैसे में परमात्मा ने भेजा था, लेकिन हम भूल गए उस स्टेज को और हमने बुरी आदतें अपने अंदर डाल ली और इसलिए हमारे अंदर की खुशी, शक्ति, प्रेम सब कुछ गायब हो गया। तो परमात्मा कह रहे हैं कि हमारे अंदर वो स्टेज है, शक्ति है कि हम उस हाईएस्ट स्टेज तक पहुंच पाए, तो उसको हम मैरी कर पाएँ, उससे हम शादी कर पाएँ, उस स्टेज तक पहुंच पाएँ, उससे जुड़ पाएँ हम। अपनी स्टेज है ये, किसी और की नहीं। तो उसके बारे में परमात्मा कह रहे हैं कि अपनी संपूर्ण स्टेज को वरने अर्थात प्राप्त करने के लिए अलबेलेपन के नाज नखरों को छोड़ शक्ति सहन शक्ति में मजबूत बनो। अलबेलापन क्या हो गया? पता नहीं होगा नहीं होगा, देखेंगे क्या होगा, वो हमेशा आकर के रोक देता है मुझको या रोक देती है मुझको, आगे बढ़ने नहीं देते हैं, इन्हीं के कारण मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा या आगे बढ़ नहीं पा रही। और हम सारा का सारा बोझ और के ऊपर, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी और के ऊपर डालते हैं और हम बोलते हैं भैया हमसे नहीं होगा। तो परमात्मा कहते हैं ये अलबेलापन हो गया। तो शक्तिशाली को शक्तिशाली बनना, सहन शक्ति को मजबूत करो। सहन शक्ति ही सर्व विघ्नों से बचने का कवच है। जैसे कि लोग क्या करते हैं, बुलेट प्रूफ पहनते हैं, कहीं झगड़े लड़ाई में जाते हैं, तो परमात्मा कहते हैं कोई अगर आपको कुछ बुलेट्स मारता है, कौन सी बुलेट्स? शब्दों वाली बुलेट्स मारता है आपको, आपके एंथुसियाज्म को गिरा देता है। आपसे क्या होगा, आप कुछ नहीं कर सकते, आपको आप बोलोगे हाँ हाँ, हंस दिया या आपका मजाक उड़ा दिया, आपको गिरा दिया, और वहीं पे आपकी सहन शक्ति क्या हो गई, ख़त्म हो गई, कवच आपका छेद हो गया, छल्ली हो गया, तो फिर आप बोलोगे अब तो मेरे से नहीं होगा, अब मैं नहीं कर सकता, ये व्यक्ति मेरे को आगे बढ़ने नहीं देगा, मेरे जीवन में यही एक विघ्न है, ये ना होता तो मेरा जीवन कहाँ अच्छा होता, सफल होता मेरा। ये सब क्या है? ये मतलब है कि हमारे अंदर सहन शक्ति की कमी हो गई है। इसलिए परमात्मा कहते हैं सहन शक्ति ही सर्व विघ्नों से बचने का कवच है। जो ये कवच नहीं पहनते वह नाजुक बन जाते हैं, हर छोटी छोटी बात में रुक जाते हैं वो। फिर बाप की बातें बाप को ही सुनाते हैं। कहते हैं ना कि परमात्मा आपने तो कहा है आप जब भी अच्छा काम करने जाओगे तो कलयुग में विघ्न पड़ेंगे, ऐसे लोग आएंगे जो आपकी बात नहीं समझेंगे। देखा बाबा हो रहा है मेरे साथ में से। लेकिन परमात्मा ने यह भी बताया है कि इन चीज़ों को सफल कैसे करना है, इन चीज़ों को पार कैसे करना है, वो उस चीज़ को हम भूल जाते हैं। हम प्रॉब्लम्स को देखते रहते हैं लेकिन सॉल्यूशंस की तरफ ध्यान नहीं जाता। ये भी हमारा कलयुगी बुद्धि हो गई, हम खुद ही कलयुगी बन गए उस समय। तो परमात्मा कहते हैं कभी बहुत उमंग उत्साह में रहते हैं, कभी दिल शिकस्त हो जाते हैं, कभी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, किसी ने कुछ बोल दिया, कुछ किसी ने मूड ऑफ कर दिया, नीचे गिर गए। अब इस उतरने चढ़ने की सीढ़ी को छोड़, उतरना चढ़ना मतलब मूड ऑफ, कभी अच्छा बहुत तेज़ी से भाग रहे हो, कभी नीचे आ गए, छोड़ सदा उमंग उत्साह में रहो तो संपूर्ण स्टेज समीप आ जाएगी। सदा उमंग उत्साह में रहो तो संपूर्ण स्टेज समीप आ जाएगी। तो उमंग उत्साह में रहते हैं तो ऑटोमेटिकली क्या होता है, हमारी खुशी बढ़ी रहती है, हम हर कार्य को बिल्कुल शक्ति से कर पाते हैं, डाउट नहीं होता है। और वो कार्य जब सफल होता है तो और भी देख कर उसको फॉलो करते हैं, तो उनके अंदर भी उमंग उत्साह आ जाता है। ये राज है। लेकिन इस चीज़ को करने के लिए, सदा उमंग उत्साह में रहने के लिए परमात्मा ने कहा है सहन कर लो, आगे बढ़ते चलो औरों की बातों को ना सुनते हुए। लेकिन वो ना सुनते हुए कैसे करना है, उसके लिए आपको brahmakumaris में आकर के सहन शक्ति कैसे लेनी होती है, उसके अनेक अनेक पॉइंट्स को समझना पड़ेगा। इसके साथ omshanti.